Hey everyone, this is Chandni Dinani welcoming you to Magnet Brains, and now we are going to begin the chapter number 3 of the book Moments that is titled as Iswaran the Storyteller, written by R.K. Laxman. तो जैसे कि टाइटल खुद बता रहा है, हम पढ़ने वाले हैं ईश्वरन के बारे में, जो कि क्या है, एक स्टोरी टेलर है। अब स्टोरी टेलर क्या होता है? देखो, जब हम छोटे थे तो हमारी जो ग्रैनीज होती थी, नानी दादी, ये सब क्या करते थे, आपको स्टोरी सुनाते थे। सिमिलरली आपके पेरेंट्स जो हैं आपको स्टोरी सुनाते थे ताकि आप चुपचाप सो जाएं। अब वो स्टोरीज जो हैं अगर आपको इस तरीके से सुनाई जाए कि आप बैठे हुए हैं, आपको सिर्फ ऐसे बता रहे बेटा एक बार ऐसे हुआ, ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, तो आपको मजा आएगा क्या? नहीं। बट वही स्टोरी को बिल्कुल ऐसे जी कर, लिव करके अगर आपको बताया जाए, पता है एक बार ऐसा हुआ था, बिल्कुल जेस्चर, सस्पेंस, ऐसे एक्सप्रेशंस, तो आपको क्या होगा, वो स्टोरी आपको मजा आएगा, आप समझ पाओगे, आप एक पिक्चर फॉर्म कर पाओगे। क्लियर? जैसे कि अगर हम कोई भी चैप्टर पढ़ते हैं, जैसे अगर हम बात करें नेक्स्ट जो लास्ट चैप्टर था एडवेंचर्स ऑफ टोटो, तो उस चैप्टर में अगर आपको डायरेक्टली बता दिया जाता कि टोटो ने ऐसा किया, वो उसको बात करना बहुत पसंद था, वो जो है चीजें फेंक देता था, तो क्या आपको मजा आता? नहीं। क्या थोड़ी भी इंटरेस्टिंग होती स्टोरी? नहीं। बट रस्किन बॉन्ड ने इसको बहुत ही ब्यूटीफुली लिखा है। आपको हर एक चीज का पिक्चर बताया है कि जो वॉलपेपर है वो टीयर हो गया, फिर टोटो कैसा दिखता था, देन उस वो कैसे भागा, उसने कैसे पीसेस में तोड़ दिया, वो हंसने लगा, हर एक चीज को माइन्यूट डिटेल को उन्होंने बताया है ताकि आप जब रीड भी करो तो वो पिक्चर बहुत ब्यूटीफुली फॉर्म हो आपके माइंड में। अब इसी स्टोरी को जब आपको बताया जाता है, अगर मैं आपको इस तरीके से ना बताऊं कि फिर ऐसा हुआ, मुझे हंसी आ जाती कभी कभी स्टोरी सुनाते सुनाते, जहां पे हंसना चाहिए, जहां पे मुझे थोड़ा सा you know serious हो जाना चाहिए कि इस तरीके का सस्पेंस क्रिएट हो गया, थोड़ी बहुत सैड बात है, तो I behave like that. Clear? उसी तरीके से ये जो ईश्वरन है उनकी भी बहुत अच्छी क्वालिटी है, स्टोरी सुनाने का जो सही तरीका है वो इनको बहुत अच्छे से आता है और बहुत ब्यूटीफुली ये स्टोरी सुनाते हैं, बिल्कुल सस्पेंस के साथ। अगर कोई चीज जो है वो चल रही है तो ये चेयर से कूद के चलने लगेंगे, बिल्कुल एक्शंस करके दिखाएंगे, तो बहुत मजा आता है इनसे स्टोरी सुनने में। तो यहाँ हम पढ़ने वाले हैं अबाउट अ मैन जो कि एक सुपरवाइजर है, एक जगह पे कंस्ट्रक्शन साइट पे सुपरवाइजर हैं, और उन्हीं का एक कुक है जिसका नाम है ईश्वरन। और ईश्वरन जो है उनको हर रात कोई ना कोई स्टोरी सुनाता है और इनको जो कि महेंद्रा नाम है जिस पर्सन का, उन्हें बहुत मजा आता है स्टोरी सुनने में। किससे? ईश्वरन से, क्योंकि ईश्वरन का जो तरीका है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो कैसे ईश्वरन इनको स्टोरीज सुनाते हैं, कौन सी स्टोरीज सुनाते हैं, कैसे सस्पेंस क्रिएट करते हैं, वो सब चीजें हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो ओवरऑल तो आपको यही पता चलेगा कि ईश्वरन की जो स्टोरी टेलिंग स्किल्स हैं वो भी एक आर्ट है, हर किसी में नहीं होता। तो उनमें जो स्टोरी टेलिंग स्किल्स हैं वो उनके बारे में हम जानेंगे। एंड ऑल्सो बाद में ये कुछ ऐसी स्टोरी सुनाते हैं जो कि you know अंधविश्वास से रिलेटेड है, सुपरस्टिशन से रिलेटेड है, कि you know घोस्ट होते हैं, भूत होते हैं, ये सब चीजों के बारे में वो स्टोरी सुनाएंगे। तो देन एट द एंड शायद आपको ये मैसेज भी देना चाहते हैं इस चैप्टर के थ्रू कि ये सब चीजें कुछ नहीं होती हैं, ये सब जो हम अंधविश्वास रखते हैं भूत वगैरह, ये सब चीजें नहीं होती हैं, और अगर आपको कोई बताता है तो आपको उसे बिलीव नहीं करना चाहिए। तो ये सब चीजें भी हम देखने वाले हैं ओवरऑल इस चैप्टर में। तो चलिए बिगिन करते हैं first of all with the introduction of the author, जिनका नाम है आर के लक्ष्मण। फिर हम एक लाइन में जानेंगे कि हम चैप्टर के बारे में क्या पढ़ने वाले हैं।
फिर आपको दिया हुआ एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन इन द चैप्टर, जो कि चैप्टर के पहले बिफोर यू रीड टाइप का कुछ दिया हुआ है। And then finally we'll begin with the very first paragraph of the story. Clear? All right. So this chapter is written by R K Laxman. अब आर के का फुल फॉर्म क्या है? रासीपुरम कृष्ण स्वामी अय्यर लक्ष्मण, ठीक है। और ये जो है बहुत ज्यादा फेमस है, पता है क्यों? क्योंकि ये आर के नारायण के भाई हैं। आर के नारायण के बारे में आपने सबने सुना होगा, बहुत फेमस है ये अपनी स्टोरीज के लिए, और इन्हीं के भाई हैं कौन? आर के लक्ष्मण। क्लियर? तो he was born on 24 October 1925 and he died on 26 January 2015. He was commonly known as R.K. Lakshman and was an Indian cartoonist. तो इन्हें जो है एज अ कार्टूनिस्ट बहुत जाना जाता है, जो कार्टून्स बनाते हैं, जैसे अगर आप मैगजीन्स देखो, आप जो है न्यूज़पेपर्स देखो, कभी-कभी कुछ चीजें जो है कार्टून के फॉर्म में डिस्क्राइब की जाती है, इलस्ट्रेट की जाती हैं, तो वो ज्यादा अच्छे समझ आती है। तो वो जो कार्टून्स ड्रॉ करते हैं उन्हें क्या कहते हो? कार्टूनिस्ट। तो ये जो है बहुत ही फेमस इंडियन कार्टूनिस्ट रह चुके हैं। He is illustrator and humorist. हंसी मजाक की भी चीजें इन्होंने बहुत लिखी हैं और ये इलस्ट्रेटर हैं, यानी कि चीजों को डिपिक्ट करते हैं, बताते हैं through his drawings and everything. R.K. Lakshman started his career as a part-time cartoonist. While as a college student, he illustrated his older brother R.K. Narayan stories in The Hindu. The Hindu क्या है? न्यूज़पेपर है। और ये जब एक कॉलेज स्टूडेंट थे तो ये अपने भाई के, जो कि क्या है, इनके ओल्डर ब्रदर हैं, बड़े भाई हैं आर के नारायण, इनकी स्टोरीज को ये सुनाया करते थे कहाँ, या इलस्ट्रेट किया करते थे द हिंदू में। क्लियर? नाउ हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर के बारे में जिसका टाइटल है Iswaran the storyteller. Is a story about Iswaran, जो कि एक स्टोरी टेलर। तो आप बोलोगे मैम ये लिखने की जरूरत ही क्या थी, क्योंकि इससे ज्यादा अगर मैं आपको बता दूंगी तो फिर स्टोरी पढ़ने में मजा नहीं आएगा। तो बस अभी इतना जानना है कि जो टाइटल का नाम है वही हम पढ़ने वाले हैं, ईश्वरन की स्टोरी टेलिंग स्किल्स के बारे में। क्लियर? ऑल राइट। चलिए, आपका जो ये फर्स्ट पैराग्राफ है स्टोरी का, उसके बिगिन होने से पहले आपको ये कुछ डिस्क्रिप्शन दिया है, इसको पढ़ते हैं। So one night Mahendra woke up from his sleep and saw a dark cloudy form. He broke out into a cold sweat. Was it a ghost? तो यहाँ पर महेंद्रा जो है ये है वन ऑफ द कैरेक्टर्स, और यही है कौन, जिनके कुक हैं ईश्वरन, ठीक है। तो ये एक सुपरवाइजर है और इन्हीं के कुक का नाम है ईश्वरन, जो कि इनको स्टोरीज सुनाते थे। तो एक दिन क्या होता है, एट द एंड हम देखेंगे ये, ये जो है सोते सोते एकदम से इनको आवाज आती है और ये उठ के देखते हैं विंडो के बाहर, तो इनको एक डार्क क्लाउडी फॉर्म दिखता है, जैसे कि कोई बादल टाइप का एक बहुत बड़ा सा कोई स्ट्रक्चर दिखता है इनको, कोई खड़ा हुआ। तो वो देखकर ये डर जाते हैं and he breaks out into a cold sweat, यानी कि जब हम बहुत ज्यादा डर जाते हैं तो हमें पसीने भी आते हैं और हमारी बॉडी ठंडी पड़ जाती है, उसको कहते हैं कोल्ड स्वेट, यानी आप शिवर करने लगते हो डर के मारे। So the same thing happens with Mahendra. So now we will be asked, you know, कि at the end आपको क्या लगता है, क्या वो एक घोस्ट है, क्या वो एक भूत था या फिर कुछ और था? तो वो सारी चीजें जो है हम पढ़ने वाले हैं। क्लियर? तो ये जानकर कि घोस्ट के बारे में बात होने वाली है, थोड़ा बहुत इंटरेस्ट तो बढ़ ही गया होगा। अब हम जैसे ही स्टोरी को धीरे धीरे पढ़ेंगे, जैसे आपको स्टोरी सुनाएंगे ईश्वरन, वो जानकर भी आपको बहुत मजा आने वाला है। क्लियर? ऑल राइट, चलिए अब हम बिगिन करते हैं with the very first paragraph. So the story was narrated to Ganesh by a young man Mahendra by name. देखो, जो महिंद्रा है उनके कुक कौन है? ईश्वरन। ये चीज पहले समझ लेनी है हमको। और ईश्वरन जो है इनको सारी स्टोरी सुनाते थे। अब महिंद्रा अपने ही कुक की सुनाई हुई स्टोरी, अपने कुक के बारे में जो भी चीजें हैं वो किसे सुना रहे हैं? गणेश को। ठीक है, तो इनका नाम सिर्फ एक ही बार आया है, ये कोई मेन कैरेक्टर नहीं है स्टोरी के। मेन कैरेक्टर कौन कौन से हैं? महिंद्रा और ईश्वरन। और ईश्वरन ने जो भी चीजें महिंद्रा को बताई हैं, महिंद्रा वही सारी चीजें गणेश को बता रहे हैं। क्लियर? अब महिंद्रा कौन है? He was a junior supervisor in a firm which offered on hiring supervisors at various types of construction sites. तो महिंद्रा का प्रोफेशन क्या है? वो एक जूनियर सुपरवाइजर हैं, यानी कि ये जो है चीजों को सुपरवाइज करते हैं, ये देखते हैं सब कुछ सही चल रहा है नहीं। तो प्रॉपर डेफिनेशन क्या होती है एक सुपरवाइजर की? A person whose job is to check the work of all the other people, one who supervises. ठीक है, तो बाकी लोगों का काम सही चल रहा है कि नहीं, वो सही काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, वो ध्यान से देखना, निगरानी रखना, उसे कहते हैं एक सुपरवाइजर की जॉब। क्लियर? तो ये क्या है? एक जूनियर सुपरवाइजर है महिंद्रा, और ये एक ऐसे फर्म में, ऐसे कंपनी में काम करते हैं जो कि सुपरवाइजर्स प्रोवाइड करता है। यानी डिफरेंट कंस्ट्रक्शन साइट्स पे अगर आप चले जाओ जहाँ पे काम चल रहा है, बिल्डिंग बन रही है, कोई फैक्ट्री बन रही है, कुछ भी बन रहा है, तो वहां पर एक पर्सन आपको दिखेगा जो कि सब देखता रहता है कि वर्कर्स अपने काम सही से कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, राइट टाइम पे चीजें आ रही है कि नहीं आ रही है, उसे कहते हो सुपरवाइजर। तो ये जो फर्म थी ये ऐसे सुपरवाइजर्स को प्रोवाइड करती थी हर कंस्ट्रक्शन साइट पे। क्लियर? अब वो कंस्ट्रक्शन साइट कुछ भी हो सकती है, factories, bridges, dams and so on, कुछ भी बन रहा है, ब्रिज बन रहा है, डैम बन रहा है, फैक्ट्री, कुछ भी बन रहा है, हर एक कंस्ट्रक्शन साइट पे ये लोग सुपरवाइजर्स भेजते थे। Mahendra's job was to keep an eye on the activities at the work site. जैसे कि हमें पता है वो एक सुपरवाइजर है, सुपरवाइजर की डेफिनेशन भी हम समझ चुके हैं। सो, उनका ड्यूटी क्या था? वो एक आई रखते थे, यानी कि वो निगरानी करते थे किस चीज की, on the activities at the work site, कि सब कुछ सही हो रहा है कि नहीं हो रहा वर्क साइट पे, वो सारी एक्टिविटीज जो है वो चेक करते थे। Everything is you know going on well, हर एक चीज टाइम पे हो रही कि नहीं हो रही, कोई जो है काम चोरी तो नहीं कर रहा, कोई ऐसा तो नहीं है जो काम पे नहीं आया। तो हर एक चीज को ध्यान पे रखना वो जो है किसका काम था? महिंद्रा का। Clear? All right. He had to keep moving from place to place every now and then as ordered by his head office. तो महिंद्रा को हर टाइम पे यू नो कभी भी कहीं जाना पड़ता था, कभी किसी प्लेस पे जाना पड़ता था। जैसे जैसे उनके हेड ऑफिस से उनको ऑर्डर मिलते थे वो उस उस जगह पे जाते थे। जरूरी थोड़ी ना है वो जहां पर रहते हैं वहीं पर यू नो कंस्ट्रक्शन का साइट का काम चले और वहीं पे उनको सुपरवाइजर की तरह भेजा जाए, नहीं, उन्हें हर जगह भेजा जाता था। हर टाइम पे यू नो कभी ना कभी कहीं भेज देते थे, कभी कहीं भेज देते थे। तो इस तरीके से ट्रैवलिंग टाइप का उनका बहुत ज्यादा जॉब हो जाता था। From a coal mining area to a railway bridge construction site, from there after a few months to a chemical plant which was coming up somewhere.
तो उनको जो है हर एक साइट पे भेज दिया, जैसे कि कभी उनको भेज दिया एक कोल माइनिंग एरिया पे जहाँ पे कोयले की माइनिंग होती है वहां पर भेज दिया, कभी इनको भेज दिया रेलवे ब्रिज कंस्ट्रक्शन साइट पे जहाँ रेलवे का ब्रिज बन रहा हो वहां पे भेज देते थे। Then from there after a few months to a chemical plant, फिर उनको कुछ महीनों के तक वहीं रहना पड़ा जहां रेलवे ब्रिज बन रहा था, और उसके बाद उनको कहाँ भेज दिया गया, जहां पे केमिकल प्लांट बन रहा था, एक फैक्ट्री बन रही थी जहां पे केमिकल प्लांट होते हैं, वैसे ही कोई फैक्ट्री का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होने वाला था तो वहां पे उनको भेज दिया गया। तो ऐसे उनको धीरे धीरे जो है हर जगह जाना पड़ता था। This was one of the things और one of the points of his job profile. Clear? All right. He was a bachelor. अब महिंद्रा जो है वो बैचलर थे, यानी अनमैरिड थे, उनकी शादी अभी तक नहीं हुई थी। His needs were simple and he was able to adjust himself to all kinds of odd conditions. तो इनकी जो नीड्स हैं, जो ज़रूरतें हैं, वो भी सिंपल थी। भाई एक इंसान की क्या नीड्स होगी? See, if he had a family तो फिर इशू हो सकता था कि उनको अपनी फैमिली को अच्छी जगह पे रहलाना पड़ता, वो अपनी फैमिली को या तो छोड़ के जाते, उनको सारी चीज़ें देकर जाते, राइट। बट क्योंकि वो खुद अनमैरिड थी तो उनको कोई टेंशन ही नहीं थी कि उनको क्या करना है क्या नहीं। सो इट वाज लाइक उनकी जो नीड्स हैं बहुत बेसिक सी नीड्स थी, जैसे खाना, रहना, ये सब कुछ मिल जाए बस। और वो बहुत ईजीली जो है अपने आप को एडजस्ट कर लेते थे, अडेप्टेबल पर्सनालिटी थी इनकी। तो कोई भी कंडीशंस मिलती थी, कोई भी ऑड कंडीशंस होती थी, ऊपर नीचे होती थी कंडीशंस, वो जो है आराम से वहां पर जाके एडजस्ट हो जाते थे। Whether it was an ill-equipped circuit house or a makeshift canvas. अब वो कोई भी कंडीशन हो, भले उनको ऐसा कोई इल इक्विप्ड यानी जहां पे फैसिलिटीज ना हो, ऐसे सर्किट हाउस में यानी कि नॉर्मली जो रेंटेड हाउस होते हैं वहां पे भेज दें तो भी वो आराम से रह लेते थे, या मेक शिफ्ट कैनवस टेंट यानी एक टेम्पररी टेंट जो होता है, टेंट कैनवस क्या होता है, सबसे पहले तो एक ऐसा मटेरियल जिससे टेंट बनते हैं, ठीक है। उस मटेरियल का जो टेंट है आप क्या करते हो उसको, उसको आप एक बार लगाते हो वहां पे परमानेंटली वो घर बन जाता है क्या? नहीं, बिकॉज वो सीमेंट का घर नहीं है, तो आप उसको हटाकर कहीं और भी शिफ्ट कर सकते हो। तो ये एक टेम्परेरी घर हो जाता था, इसलिए मेक शिफ्ट को बोल दिया है temporary. Clear? So he if he was given a ill equipped place he would live there. अगर उन्हें एक टेम्परेरी टेंट में भी रहने के लिए बोल दिया जाता था, ही वुड अडेप्ट देयर। तो बड़ी अडेप्टेबल पर्सनैलिटी थी। And in the middle of a stone quarry, but one asset he had was his cook Iswaran. तो भले ही वो टेंट जो है बिल्कुल स्टोन क्वारी यानी जहां से पत्थरों को निकाला जाता है, माइनिंग की जाती है स्टोन्स की, वहां पर भी एक टेंट बना के दे दे तो वो वहां पे भी रह लेते थे बड़े इजीली, हैप्पीली। बट क्योंकि उनके पास एक एडवांटेज था इसीलिए उनके लिए और ईजी हो जाता था। तो एसेट यानी कोई एडवांटेज, कोई यू नो आपके लिए बहुत अच्छी चीज जिससे आपको हमेशा फायदा हो। और यहाँ महिंद्रा की लाइफ में वो एडवांटेज क्या था, उनके कुक जिसका नाम था ईश्वरन। तो ईश्वरन उनके लिए एक एडवांटेज था। कैसे, लेट्स रीड अबाउट इट। तो अब हमारे जो मेन कैरेक्टर हैं या सेकंड कैरेक्टर है उनकी बात जो है चालू हो गई है अबाउट द पर्सन जिसका नाम टाइटल में मेंशन किया गया।
So the cook was quite attached to Mahendra and followed him uncomplainingly wherever he was posted. तो Iswaran जो है वो बहुत ज़्यादा क्लोज थे, अटैच्ड थे किससे, महिंद्रा से। सो महिंद्रा कहीं पे भी जाते थे ना तो ये बिल्कुल कोई कंप्लेन नहीं करते थे, अनकम्प्लेनिंगली हंसी खुशी बिना कोई चीज़ को बोले वो इनके साथ वहाँ पे चले जाते थे। He cooked for Mahendra, washed his clothes and chatted away with his master at night. तो वो उनके लिए खाना बनाते थे, उनके कपड़े धोते थे, उनके साथ रात को बातचीत करते थे, चिट चैट करते थे ताकि उनका जो है एंटरटेनमेंट भी हो जाए। तो वो उनका हर एक काम कर देते थे, तो कोई टेंशन ही नहीं थी महिंद्रा को। और Iswaran बहुत हैप्पीली ये करते थे, उनको कोई भी कंप्लेंट्स नहीं थी। He could weave out endless stories and anecdotes on varied subjects. और उनकी एक ख्वाब जो खूबी थी, एक क्वालिटी थी किसकी, Iswaran की, वो ये थी बहुत इजीली वो वीव कर लेते थे। वीव का मतलब क्या होता है, बुनना। जैसे अगर हम बोलते हैं ना, जैसे अ, कोई वेब वीव हो रहा है या फिर स्वेटर की वीविंग होती है, निट करना यानी कि किसी चीज़ को बनाना, तो ये जो है धीरे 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 फॉर्म कर लेते थे एंडलेस स्टोरीज, यानी ऐसी स्टोरीज बना लेते थे जिसका कोई एंड ही नहीं होता था। And anecdotes on various subjects. Anecdote का मतलब क्या होता है, अ शॉर्ट अम्यूजिंग और interesting story about a real incident और पर्सन। कोई भी रियल इंसिडेंट, कोई भी रियल इंसान पे कोई भी स्टोरी ये फॉर्म कर लेते थे बहुत ईजिली। तो ऐसी स्टोरीज वो सुनाते थे किसको, महिंद्रा को। तो महिंद्रा के लिए सॉर्ट ऑफ ऐसा होता था कि खाना भी मिल रहा है, काम भी हो जाते थे सारे, और रात को उनसे कोई बातचीत करने के लिए भी होता था। तो इस तरीके से इनकी लाइफ जो है वो सॉर्टेड थी। एंड दैट्स वाई वो Iswaran को क्या बोलते हैं, एडवांटेज, एक एसेट बोलते हैं उनकी लाइफ में। Clear? All right. Iswaran also had an amazing capacity to produce vegetables and cooking ingredients seemingly out of nowhere in the middle of a desolate landscape. अब Iswaran में एक और क्वालिटी थी कि कहीं भी ये लोग रहने जाते थे ना, तो वहां पर ये बहुत अमेजिंगली एक चीज कर लेते थे, और वो ये थे कि वो कहीं से भी सब्जियां और जो मसाले होते हैं, कुकिंग इंग्रेडिएंट्स होते हैं, हर एक चीज को ले आते थे। यानी अगर ये ऐसी प्लेस पे भी रहने जाते थे जहां पर कोई भी नहीं रहता है, डेसोलेट है, बिल्कुल अनइनहेबिटेड है, वहां पे लोग रहते ही नहीं हैं, ऐसी जगहों पे से भी वो जो है खाने की चीजें आराम से ले आते थे। वो सब्जी हो, वो मसाले हो, जो भी इंग्रेडिएंट्स रिक्वायर्ड होते हैं खाना बनाने के लिए। तो ये एक क्वालिटी भी लगती थी महिंद्रा को कि कैसे Iswaran जो है वो कहीं ना कहीं से चीजें ले ही आते हैं। With no shops visible for miles around, और ऐसी जगहों से, ऐसे लैंडस्केप से जहां पे दूरी दूरी तक, माइल्स माइल्स तक कोई दुकान नहीं दिखती, कोई शॉप नहीं दिखती, वहां से भी ये चीजें जो हैं ढूंढ कर ले आते थे। He would miraculously conjure up the most delicious dishes made with fresh vegetables within an hour of arriving at the zinc sheet shelter at the new workplace. तो सबसे पहले मीनिंग देख लेते हैं, फिर इसको समझेंगे। तो यहाँ कॉन्जर अप का मतलब होता है टू गैदर और क्रिएट विथ मैजिक, ऐसा बोला जादुई तरीके से जो है वो चीजें ढूंढ लेते थे। And the most delicious dishes made with fresh vegetables within an hour of arriving at the zinc sheet shelter. तो एक घंटा ही हुआ होता है उनको, you know zinc sheet मतलब जो टीन वाली जो छत होता है, घर होता है, वहां पे भी ये पहुंचते थे ना, तो वहां पर भी इजीली ये क्या कर सकते थे, ये सब्जियों को जो है बढ़िया एक घंटे के अंदर अंदर ढूंढ भी लेते थे और उसको बहुत अच्छे से बहुत ब्यूटीफुली कुक भी करते थे, जो कि बहुत टेस्टी भी होती थी। Clear? All right.
Mahendra would be up early in the morning and leave for work after breakfast, carrying some prepared food with him. Meanwhile, Iswaran would tidy up the shed, wash the clothes and have a leisurely bath, pouring several buckets of water over his head, muttering a prayer all the while. तो जब तक महेंद्रा जो है वो जल्दी उठ जाते थे सुबह, वो फिर जो है अपना खाना वाना खाकर ब्रेकफास्ट करके, सॉरी नाश्ता करके वो अपने काम के लिए चले जाते थे। और तब तक क्या करते थे ईश्वरन, तब तक ईश्वरन जो है वो उनको खाना बना के देते थे, वो अपने लिए एक प्रिपेयर्ड फूड लेके जाते थे महेंद्रा। दूसरी बात, वो जो है पूरा घर साफ करते थे, पूरा शेड जो है, जो जिंक शीट बोली है उन सबको पूरा साफ करते थे, कपड़े धो देते थे और फिर अपना बिल्कुल you know relaxed बेथ करते थे, बेथिंग करते थे, नहाते थे। Pouring several buckets of water over his head, बहुत जल्दी जल्दी पानी जो है, बहुत सारे बकेट जो है पानी के डालते थे अपने ऊपर, बाल्टियां जो है पानी की डालते थे। एंड फिर मटर करते थे prayer all the while. Muttering यानी धीरे धीरे जो है मर्मर करके बोलना, तो वो जो है speak in a low voice को बोलते हो मटरिंग। तो धीरे धीरे जो है वो प्रेयर्स भी बोलते जाते थे। एंड दिस इज हाउ वो जो है अपना पूरा, अ, रूटीन था उनका जब महेंद्रा काम के लिए चले जाते थे। Clear? All right. It would be lunch time by then. और तब तक ये सब कुछ करते करते क्या हो जाता था, लंच टाइम हो जाता था, यानी कि दोपहर हो जाती थी। After eating he would read for a while before dozing off. तो वो लंच करते थे, अपना खाना खाते थे और फिर सोने के पहले, डोजिंग ऑफ यानी फॉलिंग अस्लीप, इसके पहले कि उनको नींद आए उसके पहले वो कुछ रीड करते थे, पढ़ते थे। The book was usually some popular Tamil thriller running to hundreds of pages. तो वो sort of hundreds of pages की कोई बुक होती थी जो तमिल में लिखी होती थी और वो एक तमिल थ्रिलर होती थी जिसमें सस्पेंस होता था, कुछ अलग ही बिल्कुल एंड होता था। Its imaginative descriptions and narrative flourishes would hold Iswaran in thrall. और इस बुक में जो भी इमेजिनेटिव डिस्क्रिप्शंस होते थे जिसके बारे में बिल्कुल you know इमेजिन करके लिखा गया है, जो रियल नहीं होता था, एंड ऑल्सो जो नरेटिव फ्लरिशेस थे, इसका मतलब क्या है, डिटेल डिस्क्रिप्शन, जो बिल्कुल अलग तरीके से डिटेल में जो डिस्क्रिप्शन दिया जाता था बहुत ही क्रिएटिवली, वो सब चीजें ईश्वरन को जो है बांध के रखती थी। इन थ्रॉल का मतलब होता है the state of being in someone's power, यानी ये जो बुक में स्टोरीज होती थी वो बिल्कुल पकड़ के रखती थी ईश्वरन का जो फोकस था, जो कॉन्सेंट्रेशन था, इतनी अच्छी लगती थी उनको ये सारी books. His own descriptions were greatly influenced by the Tamil authors that he read. और ये जो बुक्स वो पढ़ते थे उसी से उनका जो डिस्क्रिप्शन है वो बहुत ज़्यादा बोल सकते हो, अ, उसी से रिलेटेड होता था, या फिर वही चीज़ें जो है इन्फ्लुएंस्ड थी उनकी स्टोरीज। कैसे वो तमिल की जो बुक्स पढ़ते थे उसमें थ्रिलिंग स्टोरीज होती थी, वही स्टोरीज को यूज करके वो अपनी स्टोरीज भी बनाते थे। Somewhere he was greatly influenced by these stories. Clear? All right. When he was narrating even the smallest of incidents, he would try to work in suspense and a surprise ending into the account. तो जब भी you know उनको ऐसा लगता था कि वो कोई छोटा सा भी इंसिडेंट नरेट कर रहे हैं तो वो इस तरीके से करते थे, उसको सस्पेंस ले आएंगे, कुछ सरप्राइज ले आएंगे एंड में कि बिल्कुल मजा आ जाए। तो इस तरीके से वो अपनी स्टोरीज लिखते थे। For example, instead of saying that he had come across an uprooted tree on the highway, he would say with eyebrows suitably arched and hands held out in a dramatic gesture, the road was deserted and I was all alone.
फॉर एग्जाम्पल उनको अगर ऐसी स्टोरी सुनानी है कि वो एक अपरूटेड ट्री देख रहे हैं जिस पेड़ को उखाड़ के निकाल लिया है, तो वो स्टोरी भी वो इस तरीके से नहीं बताएंगे कि डायरेक्ट बता दें कि भाई उन्होंने एक ट्री देखा। वो बोलेंगे बिल्कुल अपने आईब्राउज को पहले तो आर्क करेंगे, यानी एक शेप में लेकर आएंगे, बिल्कुल जेस्चर लाएंगे, तुम्हें पता है क्या हुआ, इस तरीके के जेस्चर्स को स्टार्ट करेंगे। फिर बोलेंगे कि जो रोड था वो बिल्कुल खाली था, डेजर्टेड था, और फिर मैं वहां पर बिल्कुल अकेला था। जैसे कि एक सस्पेंस आए दिमाग में आपके, ऐसे नहीं बोल देंगे मैंने एक पेड़ देखा, नहीं, तुम्हें पता है वो बिल्कुल अकेली रोड था, खाली रोड था और वहां पे कोई भी नहीं था, डेजर्टेड था और मैं वहां बिल्कुल अकेले खड़ा था, ताकि आपको लगे अच्छा फिर आगे क्या हुआ। Clear? All right. Suddenly I spotted something that looked like an enormous bushy beast lying sprawled across the road. तो पहले तुम कैसे बोलेंगे कि road was deserted, I was all alone. ऐसा नहीं बोल रहे मुझे पेड़ दिख गया, नहीं खत्म, नहीं, क्योंकि वो स्टोरी टेलिंग के जो स्किल्स हैं उनमें बहुत ही यू नो मजेदार है, बिल्कुल अलग ही है। तो वो इसी तरीके से बोलते हैं कि बिल्कुल रोड अलोन था, सॉरी डेजर्टेड था, मैं अकेले खड़ा था उस पर। Suddenly I spotted something that looked like an enormous bushy beast. और फिर मुझे ऐसा एकदम से कुछ दिखा जो कि बहुत बड़ा सा बुशी सा बीस्ट यानी एनिमल हो। तो इनॉर्मस मतलब बहुत बड़ा, huge. Lying sprawled across the road. Sprawled का मतलब क्या होता है? बिल्कुल इस तरीके से पड़े होना, जैसे आर्म्स लेग्स बिल्कुल ऐसे, जैसे कोई प्रॉपर पोस्चर नहीं है, आपको पता ही नहीं आप कैसे पड़े हो, ठीक है। So he was lying or that was lying sprawled across the road. I was half inclined to turn and go back. मैं बिल्कुल ऑलमोस्ट ऐसे ही होने वाला था कि मैं वापस जा रहा हूँ क्योंकि मैं इतना डर गया ये सब देखकर। But as I came closer, I saw that it was a fallen tree with its dry branches spread out. But जैसे ही मैं पास में गया, मुझे क्या दिखा कि वो तो एक गिरा हुआ पेड़ था जिसकी जो ब्रांचेस हैं सब कुछ जो है वो क्या थी, ड्राई थी। तो पहले उनको दूर से लगता है रात के अंधेरे में जब वो अकेले हैं, बिल्कुल अलोन हैं, कि ऐसा कुछ है जो कि बहुत बड़ा एनिमल है, ये डर गए, ये पीछे जाने वाले थे वापस। बट फिर ये जैसे ही आगे जाते तो क्या दिखता है, वो तो एक पेड़ होता है जिसकी ब्रांचेस वगैरह जो है वो फैली फैली हुई हैं और इस तरीके से ऐसा लग रहा था जैसे कोई बीस्ट हो। तो ये उनका तरीका था, वो हर एक चीज को बहुत सस्पेंस, बहुत ज्यादा जेस्चर्स, बहुत ज्यादा यू नो क्रिएटिविटी के साथ सुनाते थे। एंड दिस इज हाउ एक छोटी सी बात को उन्होंने इतना यू नो डिफरेंट करके सुनाया। तो इसीलिए हम इनकी स्टोरी टेलिंग स्किल्स के बारे में पढ़ रहे हैं। Clear? All right. Mahendra would stretch himself back in his canvas chair and listen to Iswaran's tales uncritically. अब महेंद्रा को जब ये चीजें वो सुनाते थे ना, तो वो बढ़िया जो है बिल्कुल ऐसे स्ट्रेच कर कर चेयर पे बैठते थे और हर चीज को अनक्रिटिकली सुनते थे। यानी आपको पता है, उनको पता होता था ये चीज जो है कोई बड़ी बात नहीं है, तुम डायरेक्ट भी तो बता सकते थे, बट उनको इतना मजा आता था ये सुनने में कि कभी उन्होंने क्रिटिसाइज नहीं किया ईश्वरन को कि तुम इस तरीके से क्यों स्टोरी को सुनाते हो। The place I come from is famous for timber, Iswaran would begin. तो ये अब वो स्टोरी सुनाते हैं कि किस तरीके से यू नो एक स्टोरी बिगिन हो रही है, क्योंकि वहां पर हमें बहुत सी स्टोरीज पता चलने वाली है। तो ऐसे बिगिन करते हैं कौन? Iswaran. He would say, The place I come from is famous for timber. There is a richly wooded forest all around. The logs are hauled onto the lorries by elephants. तो वो बोलते हैं कि जहां से मैं आता हूँ वो जगह टिम्बर के लिए बड़ी फेमस है। टिम्बर क्या है? एक ऐसी लकड़ी, ऐसा वुड जिसे यू नो कारपेंट्री में यूज किया जाता है, बिल्डिंग में, कोई डिफरेंट यू नो फर्नीचर बनाना हो, जैसे कह सकते हो कमर्शियल यूज जो होती है ना उन चीजों के लिए जो लकड़ी यूज की जाती है उसको टिम्बर कहते हैं। तो ईश्वरन बताते हैं कि मैं जिस प्लेस को बिलोंग करता हूँ वहां पर टिम्बर बहुत ज्यादा फेमस है और बहुत रिचली वुडेड फॉरेस्ट है, यानी कि हर जगह जो है आपको बहुत कंप्लीटली फिल्ड विद ट्रीज जो है ऐसा फॉरेस्ट मिल जाएगा जहाँ बहुत ज्यादा लकड़ियां आपको दिखेंगी। The logs are hauled onto the lorries by elephants. Logs क्या होते हैं? ये जो ऐसे वुड के जो ना टुकड़े होते हैं, पीसेस होते हैं, इन्हें आप कहते हो लॉग ऑफ वुड। तो इसे जो है एलिफेंट्स के थ्रू यूज कर कर गाड़ियों में रखे जाते हैं और फिर उसे ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो ये वो बता रहे हैं कि किस तरीके से you know उनकी जगह जो है वो इस वुड के लिए फेमस है। Clear? All right. They are huge, well-fed beasts. When they turn wild, even the most experienced mahout is not able to control them. तो वो फिर पूरा सस्पेंस क्रिएट करते हैं। किसकी बात कर रहे हैं वो? बात कर रहे हैं दे यानी एलिफेंट्स की, ठीक है। तो वो बोलते हैं एलिफेंट्स जो हैं वो बड़े से बिल्कुल ह्यूज वाइल्ड बीस्ट होते हैं और अगर वो जो है गुस्से में आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा you know uncontrollable हो जाते हैं, तो फिर कोई सबसे एक्सपीरियंस्ड माहुत, माहुत क्या होते हैं? वो लोग जो एलिफेंट्स का ध्यान रखते हैं। जैसे आपने देखा होगा एलिफेंट राइड के लिए अगर कोई आता है आपके यहाँ पर, तो एक जो है मैन हमेशा रहता है उसके साथ, जो कि आपको बिठाएंगे, राइड कराएंगे, उसे कहते हो माहुत। क्लियर? तो जो बहुत एक्सपीरियंस माहुत भी होते हैं, जो एलिफेंट्स का ध्यान रख सकते हैं, बहुत सालों का एक्सपीरियंस है, वो भी कंट्रोल नहीं कर पाते अगर एलिफेंट्स जो है वो अपने you know गुस्से में आ जाए या फिर वाइल्ड हो जाए। After this prologue, Iswaran would launch into an elaborate anecdote involving an elephant. और ये जब वो इंट्रोडक्टरी चीज बता देते हैं कि वो एक सॉर्ट ऑफ स्टोरी को बिगिन करते हैं, डायरेक्टली नहीं बता देते, तो उन्होंने ये क्या दिया? ये दिया प्रोलॉग। प्रोलॉग का मतलब क्या होता है? इंट्रोडक्शन, ठीक है। तो जो ओपनिंग होती है ना स्टोरी की, उसको कहते हैं प्रोलॉग। ये सुनाने के बाद ईश्वरन जो है फिर वो डिटेल्ड, इलेबोरेट का मतलब होता है डिटेल, बिल्कुल डिटेल से डिस्क्रिप्शन में जाएंगे स्टोरी के, और वो स्टोरी किसके बारे में है? एलिफेंट के बारे में। अब हम जो स्टोरी पढ़ेंगे वही यहाँ पर मेनली सबसे डिटेल डिस्क्रिप्टिव डिस्क्राइब्ड स्टोरी है। Clear? All right. One day, a tusker escaped from the timber yard and began to roam about, stamping on bushes, tearing up wild creepers and breaking branches at will. तो स्टोरी इस तरीके से वो बताते हैं कि एक दिन क्या हुआ, ये जो टस्कर है या जो एलिफेंट है वो भाग गया कहाँ से? टिम्बर यार्ड से, जहां पे वुड्स रखते हैं, और वो जो है हर जगह घूमने लगा। उसने सारी बुशेस को स्टैम्प यानी हिटिंग विद फोर्स, पैरों से जो है वो सारी बुशेस खराब करने लगा, क्रीपर्स को निकालने लगा, सारी ब्रांचेस उसने अपनी मर्जी से एट will यानी अपनी मर्जी से कभी भी तोड़ने लगा। You know sir how an elephant behaves when it goes mad. और फिर वो बोलते हैं ईश्वरन कि आपको तो पता ही है कि जब एलिफेंट पागल हो जाता है तो किस तरीके से बिहेव करता है। Iswaran would get so caught up in the excitement of his own story that he would get up from the floor and jump out, stamping his feet in emulation of the mad elephant. तो पहले तो इम्यूलेशन का मतलब होता है कॉपी करना, इमिटेट करना किसी को। तो इतने ज्यादा ईश्वरन अपनी खुद की स्टोरी में खो जाते थे कि जैसे अगर वो ये बता रहे हैं कि एलिफेंट जो है वो आया और वो स्टैम्प कर रहा है, चीजों के ऊपर कूद रहा है, तो जो ईश्वरन है वो भी अपनी कुर्सी से उठ जाएंगे या जहां पे बैठे वहां से उठ जाएंगे और खुद वैसे you know copy करके दिखाएंगे कि एलिफेंट आया, वो एकदम से you know करने लगा, बिल्कुल जंप, सारी चीजों को उसने कुचल दिया। तो ऐसे वो एक्ट करके दिखाएंगे ताकि सामने वाले को वो स्टोरी जो है वो और ज्यादा मजेदार लगे।
The elephant reached the outskirts of our town, breaking the fences down like matchsticks. He would continue. फिर उसके बाद Iswaran कंटिन्यू करते हैं कि फिर ये जो एलिफेंट है वो आउटस्कर्ट्स ऑफ टाउन, यानी कि जो टाउन का बाहर का एरिया है, जो ओपन सिटी एरिया है, वहां तक पहुंच जाता है। और ये एलिफेंट जो है वो क्या करता है, जितनी भी बाउंड्रीज हैं, फेंसेस हैं, उनको ऐसे तोड़ता है जैसे कि कोई माचिस की तीली तोड़ रहा हो, मैचस्टिक तोड़ रहा हो। तो वो जो है अपनी मर्जी से बिल्कुल फेंसेस को इस तरीके से तोड़ देता है, इतना क्योंकि पावरफुल एलिफेंट है, उसके लिए तोड़ना बहुत कोई बड़ी बात नहीं है बाउंड्रीज को। तो इस तरीके से ईश्वर बताते हैं कि वो इतना ज्यादा मैड हो गया था, अनकंट्रोलेबल हो गया था एलिफेंट, कि उसने वो सारी जो फेंसेस हैं, बाउंड्रीज हैं, उनको भी ब्रेक कर दिया। Clear? All right. It came into the main road and smashed all the stalls selling fruits, mud pots and clothes. और फिर वो पहुंच गया कहाँ पर? मेन रोड पे, जहां पे सारी स्टॉल्स, सारी शॉप्स लगी हैं। और उसने सारी जितनी भी शॉप्स हैं उनको स्मैश कर दिया, कुचल दिया, खराब कर दिया। भले ही वो फ्रूट्स की जो कार्ट्स थे वो था, मड पॉट्स यानी मिट्टी के बर्तन बने हुए थे, या फिर कपड़ों की दुकान थी, उसने सब कुछ तहस नहस कर दिया। People ran helter skelter in panic. और फिर जो लोग हैं वो बिल्कुल चिल्ला के भाग रहे हैं इधर उधर। हेल्टर स्केल्टर यानी कि हितर थितर, here and there. In panic यानी कि बहुत ज्यादा डर गए वो, ऐसी सिचुएशन आ गई तो ऐसे वो भाग रहे थे जैसे पता नहीं क्या हो गया है। The elephant now entered a school ground where children were playing, breaking through the brick wall. All the boys ran into the classrooms and shut the doors tight. और फिर एलिफेंट कहाँ पहुंच गया? स्कूल के ग्राउंड में पहुंच गया, जहाँ पे सारे बच्चे जो है वो खेल रहे थे। Breaking through the brick wall यानी कि वो बिल्कुल दीवारों के इधर से जो है तोड़ के आ जाता है। यानी जो एलिफेंट है कैसे एंटर हुआ, जो ब्रिक की वॉल थी उसको तोड़कर एंटर हो जाता है स्कूल ग्राउंड में, जहाँ पे सारे बच्चे जो है वो खेल रहे हैं। All the boys ran into the classrooms and shut the doors tight. और सारे बच्चे जो है भाग गए, अपनी क्लासरूम में एंटर हो गए और सारे डोर्स बंद कर दिए ताकि एलिफेंट जो है वो उनको नुकसान ना पहुंचा पाए और वो डोर्स के अंदर या क्लासरूम में एंटर ना हो पाए। Clear? All right. The beast grunted and wandered about, pulling out the football goal post, tearing down the volleyball net, kicking and flattening the drum kept for water and uprooting the shrubs. फिर बताते हैं Iswaran कि ये जो बीस्ट है यानी जो एलिफेंट है, जो वाइल्ड एनिमल है, वो ग्रंट करने लगा। ग्रंट का क्या मतलब है? मेड अ लाउड साउंड, यानी बहुत खतरनाक आवाजें करने लगा। एंड वैंडर्ड अबाउट, और हर जगह जो है वो घूमने लगा, रोम करने लगा। Pulling out the football goal post, जो फुटबॉल का गोल पोस्ट होता है ना, जो गोल करते हैं, उसको उसने पुल कर लिया। Then tearing down the volleyball net, जो वॉलीबॉल खेलते हो तो बीच में एक नेट लगी होती है, उसको उसने पूरा टीयर कर दिया, फाड़ दिया। Kicking and flattening the drum kept for water, और एक ड्रम रखा हुआ, बैरल रखा है जिसमें पानी है, और उसको उसने क्या किया, किक कर दिया और फ्लैटन यानी बिल्कुल दबा दिया, किसको, ड्रम को। एंड अपरूटिंग द श्रब्स, और जितने भी श्रब्स वगैरह थे, जो कुछ भी वहां पर गार्डन में हुआ हुआ था, वो सब कुछ उसने अपरूट कर दिया, उनको जड़ से बाहर निकाल दिया। Meanwhile, all the teachers had climbed up to the terrace of the school building. और टीचर्स इतना डर गए कि वो स्कूल की बिल्डिंग पे जाके खड़े हो गए, छत पे चले गए। From there they helplessly watched the depredations of the elephant. और क्योंकि टीचर्स और कुछ कर नहीं सकते थे, एलिफेंट को तो पकड़ नहीं सकते वो, तो वो जो है टेरेस पे चले गए, छत पे चले गए स्कूल बिल्डिंग के, और वहां से हेल्पलेसली, जैसे उनके पास कोई होप ही नहीं है, कुछ कर ही नहीं सकते वो, उस तरीके से वो ये सारे डेप्रिडेशंस यानी कि एक्ट ऑफ अटैकिंग, जो अटैकिंग के एक्ट होते हैं ना, जिस तरीके से एलिफेंट सारे अटैक्स कर रहा है सब चीजों पे, वो डेप्रिडेशंस जो है वो वहां छत से खड़े होकर देख रहे हैं। Clear? All right.
There was not a soul below on the ground. The streets were empty as if the inhabitants of the entire town had suddenly disappeared. तो यहाँ वो बोलते हैं कि ऐसा था कोई सोल यानी कोई दिख ही नहीं रहा था ग्राउंड पे, कुछ भी नहीं था। ऐसा लग रहा था कि वहां पर जो है पूरा जो टाउन है वो एकदम से खाली हो गया और हर एक इंसान जो है वहां से जा चुका है। I was studying in the junior class at that time and was watching the whole drama from the rooftop. अब Iswaran बोलते हैं कि मैं उस वक्त जो हूँ छोटा बच्चा था, मैं जूनियर क्लास में पढ़ रहा था, जूनियर सेक्शन में पढ़ रहा था और मैं भी रूफटॉप से यानी छत से ये सब चीजें देख रहा था। I don't know what came over me suddenly. I grabbed a cane from the hands of one of the teachers and ran down the stairs and into the open. वो बोलते पता नहीं मुझे एकदम से क्या हुआ, मैंने अपने टीचर के हाथ में जो स्टिक थी, जो केन थी, उसको लिया और मैं जल्दी से सीढ़ियों से बाहर नीचे चला गया। The elephant grunted and menacingly swung a branch of a tree which it held in its trunk. और ये एलिफेंट जो है वो ग्रंट कर रहा था, आवाजें कर रहा था, साउंड प्रोड्यूस कर रहा था और मेनेसिंगली यानी कि थ्रेटिंगली और डराते हुए वो उसके जो you know swung यानी कि स्विंग कर रहा था, हिला रहा था। जो ब्रांच ऑफ ट्री उसके ट्रंक में फंसी हुई थी, जो you know टहनी जो भी है, जो भी उसने अपने ट्रंक में यानी कि अपने बिल्कुल सूंड में पकड़ ली थी, वो जो है हिला रहा था ऐसे जैसे वो डरा रहा हो। और ये सब वहां पे बता रहे Iswaran, वो देख रहे थे। Clear? All right. It stamped its feet, kicking up a lot of mud and dust. It looked frightening, but I moved slowly towards it, stick in hand. तो Iswaran बोलते हैं वो क्या कर रहा था, वो अपने फीट को बार बार you know stamp कर रहा था जिससे सारी धूल वगैरह जो है वो उड़ रही थी। और ये देखकर कोई भी डर जाए, ये बहुत डरावना सा सीन था। बट मैं जो हूँ धीरे धीरे उसकी तरफ गया और मेरे हाथ में क्या थी, स्टिक थी, केन थी। People were watching the scene hypnotized from nearby housetops. और सारे लोग जो हैं वो ऐसे देख रहे थे, हिल ही नहीं रही थी उनकी नजरें, ऐसा लग रहा था किसी ने हिप्नोटाइज कर दिया। हिप्नोटाइज का मतलब क्या होता है, जब कोई जो है किसी चार्म से या किसी चीज से आपको you know वश, वो वशीकरण जो बोलते हो हिंदी में, वो कर ले, यानी कि to influence, control और direct completely as by personal charm, words और डोमिनेशन। किसी चीज से इन्फ्लुएंस कर देना उसे कहते हो हिप्नोटाइज। तो लोग इतना ज्यादा खो गए थे ये सब देखते हुए कि वो बिल्कुल ये सारी चीजें जो है वो छत से देख रहे थे। The elephant looked at me red-eyed, ready to rush towards me. It lifted its trunk and trumpeted loudly. और एलिफेंट जो है उनके पास आ ही रहा था, बिल्कुल भागने की कोशिश कर ही रहा था उनकी तरफ से। आया वो एकदम से रेड आइड यानी गुस्से में उसकी आंखें थी एलिफेंट की, और वो जो है ट्रम्पेटेड यानी कि जो साउंड प्रोड्यूस करते हैं एलिफेंट्स, वो उस तरीके से साउंड प्रोड्यूस करने लगा। Clear? All right. At that moment, I moved forward and mustering all my force, whacked its third toenail on the quick. और फिर वो बोलते हैं फिर उसी मोमेंट पे मैं भी आगे बढ़ा और मैंने मस्टरिंग यानी कि टू गैदर यानी इकट्ठा करना, अपनी पूरी हिम्मत जुटाना, all the force whacked its third toenail on the quick. Whacked का मतलब क्या होता है, हिट नॉइजिली। मैंने उसकी जो थर्ड टो नेल थी उस पर एकदम से खींच के स्टिक को मारा। The beast looked stunned for a moment, then it shivered from head to foot and collapsed. और ये जो एनिमल था वो बहुत ज्यादा you know shocked था, स्टन्ड था, यानी अमेज था कि ये एकदम से क्या हुआ। फिर वो शिवर करने लगा, वो कांपने लगा और एकदम से वो ग्राउंड पे गिर गया और फिर वो कोलैप्स हो गया, यानी कि वो बेहोश हो गया या गिर गया। तो इस तरीके से वो बताते हैं Iswaran कि कैसे उन्होंने सबको इस एलिफेंट से बचाया और उसको कंट्रोल किया। Clear? All right. So with this we come to an end for the very first part of the story, यानी कि जो ये फर्स्ट स्टोरी है इसके आगे क्या होता है वो सब हम सेकंड पार्ट में देखेंगे, बट अभी तक हमें ये समझ आ गया है कि किस तरीके से you know suspense create करते हुए, बिल्कुल ड्रामा डालते हुए, एक you know बिल्कुल सीन क्रिएट करते हुए Iswaran जो है अपनी स्टोरी सुनाते हैं। एंड आई होप आपको भी मज़ा आ रहा होगा ये स्टोरी को इमेजिन करते हुए कि कैसे उन्होंने हर एक चीज़ डिटेल में बताई। And now we get to know कि क्यों लिखा है Iswaran the Storyteller, क्योंकि उनकी स्टोरी टेलिंग स्किल्स जो है वो हमको यहाँ पता चलती है। बट अभी एंड नहीं है, अभी बहुत कुछ जानना बाकी है इस चैप्टर में, आगे की स्टोरी भी हमको देखनी है, तो वो हम देखेंगे सेकंड पार्ट में। अभी के लिए बस इतना ही। तो चलिए मिलते हैं in the next video with the second part of the story. Till then take care of yourself, और इस टॉपिक की नोट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you so much for watching.